आकर्शन के नियम यानि की Law of Attraction हमारे जीवन में बहुत अधिक प्रभाव करता है। वास्तों में अगर हम देखते हैं, तो यह हमारे व्यक्तिगत और समाजिक जीवन दोनों पर अस्तर डालता है। अब बात करें व्यक्तिगत अस्तर पर तो आकर्सन के नियम हमारी इच्छाओं और महत्वण लेक्षों के साथ हमेंसे जुड़ा होता है लेकिन हम उसे पहचान में पाते हैं यह नियम लगतार हमारे जीवन में घटित होता है अगर हम इस नियम को अपने जीवन में अच्छी तरह से समझ लेते हैं, तो हम अपने हर मनो कामना को, अपने हर सपनों को आसानी से पूरे कर लेते हैं। लेकिन अगर यहीं पर समाजी का अस्तर पर देखा जाए, तो आकर्सन के नियम हमारी व्यक्तिगत रिस्तो और समंधों पर भी असर डालता है। अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आता होगा कि आखिर ये व्यक्तिगत रिस्तों और समंदों पर असर कैसे डालता है तो जरा इसे समझे कि इस नियम के अनुसार हम उन लोगों से जुड़ते हैं जो हमारे सवभाव के समान होते हैं क्योंकि आकर्संग का नियम बताता है कि इस पूरे ब्रह्मान में समान चीजे चाहे वो वस्तु हो या व्यक्ति समान समान को ही आकर्सित करता है इसलिए हम उन लोगों से जुड़ते हैं जो हमारे सवभाव के समान होते हैं और उन लोगों के मदद से हमें हमारी इच्छाये पूरी होती है मान लो आप कोई काम में सफल होना चाहते है तो इस काम के परती लगतार सकारात्मक सोचने से आप उस काम से जुड़े लोगों के साथ मिलेंगे जो उस काम के एक्सपर्ट है और उनी के मदद से आप अपने उस काम को पूरा कर लेंगे अब यहाँ पर सवाल यह आता है कि सकारात्मक सोचना ही क्यों क्यों जरूरी है कि हम सकारात्मक सोचे क्या अगर हम नकारात्मक सोचेंगे तो यहां आकरसन के नियम काम नहीं करेगा इस तरह के सवाल आपके दिमाग में आते होंगे और इने दुविदाओं को दूर करने के बुद्ध की एक छोटी सी कहानी जिसे अगर आपने समझ लिया तो आप मेरी बात मानो आप भी आकर्संग के नियम का उपयोग अपने जीवन में प्रभावी ढंग से कर पाएंगे इसलिए इस कहानी को अंध तक जरूर समझे और इसे अपने जीवन में इस्तमाल करे एक बार अपने मन में शांति बनाए रखता है वह समिष्याओं से दूर रहता है इसका मतलब यह वा कि हमारी सोच के अनुसार ही हम अपने भविस्यकों बनाते हैं हम अपने विचारों के मैद्द्ध को माढ़ते मुद्धम सक्दार करते है यदि हम साकारात्मक अनुभा हो को यी आ एक शिष्यों ने उस बाद विक्चु से पूछा कि है तथागत आखिर या आकर्सिंग के नियम काम कैसे करता है और हम अपने इचाओ को परकट करने के लिए इसका उपयोग कैसे करें शिष्यों के बाद विक्चु में उत्तर दिया कि आकर्सिंग के नियम सरल है आप जो भी सोचते हैं और महसूस करते हैं आप उसे अपने जीवन में आकर्सित करते हैं यदि आप साकरात्मक सोचते हैं और खुस महसूस करते हैं तो आप साकरात्मक अनुभाओं को और उनसे ज तोड़े लोगों को ही आकर्षित करते हैं बाद विक्चु की ये बाते सुनकर शिष्य भ्रह्म में फस गया और भी दुबारा उनसे पूछे कि है गुरुदेव अगर मान लिया जाए कि हमारा जीवन चुनोतियों और कठनाईयों से भरा हो तो ऐसे समय में साकरातों क्विच प्यारों और भावनाओं को कैसे बनाए रखेंगे शिष्य की ये बाते सुनकर बहुत विक्चुनों ने एक कहानी सुनाया उन्होंने कहा एक बार एक आदमी एक जंगल से गुजर रहा था अचानक उसने देखा कि एक बाग उनका पीछा कर रहे थे यहां देखते ही वह आ चटान से निचे उत्रा उसने एक और बाग को देखा अब बैचारा वहां आदमी दोनों तरफ से फस चुका था वह ना इधर हिल सकता था और ना उधर बाद विक्चु के इतना सुनाने के बाद वहां का माहौल पूरी तरह से शांत हो चुका था फिर बाद विक्चुने चारो और देखा उसने वहीं पर एक चटान के बगल में जंगली फल उगते हुए देखा वहां फल देखने में बहुत ही सुन्दर लग रहा था जैसे उस आदमी उस फल को देखा उनसे रहा नहीं किया उसने तुरंद उस फल को तोड़ा और उसकी मिठास का आनंद लेते ह उन्होंने फल को खा लिया उसी पल में जब फल को खा रहा था उस वक्त वहां बागों और उनकी चिंदाओं के बारे में पूरी तरह से भूल गया था दोनों बाग वहां पर पूरी तरह से मौजूद भी थे लेकिन वहां आदमी उस वक्त सिर्फ और सिर्फ फल के स्वाद का आनंद ले रहा था यहां पर कहानी को समाप्त करते हुए बहुत बिक्षो ने अपने सिस्यों को यह समझाया कि है विक्षो यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमारे जीवन में भी इसी तरह की चुनोतिया आती रहेगी और इन्हीं सब चुनोतियों के बीच में हम छोटी सी ख सकरात्मकता में चला जाता है हमारे मन में सकरात्मक विचार आने लगते है और यही सकरात्मक विचार हमारे भीतर की उर्जा को सकरात्मक कर देती है मालो अगर आप को काम अभी कर रहे है और वो काम में आपको बहुत ही कठिनाया आ रही है तब क्या आप उस काम को करना छो पा सकते हैं और यहीं खुशी हमारे भीतर सकारात्मक्ता को भर देती हैं जिससे कि हमारे दिमाग में नए नए शमदान आने लगते हैं और हम उस काम को आसानी से कर पाते हैं हमें उनी चोटी-चोटी खुशियों को पकड़ने की जरुत है लेकिन हमारी सबसे बड़ी गलती यही होती है कि हम सिर्फ अपनी कठिनाईयों को परिशानियों को देखते हैं जिससे हमारा जीवन और ज्यादा नकरात्मक होता है लेकिन जरह सोचो अगर हम अपने परिशानियों के बीच में ही छोटी-छोटी खुशियों पर ध्यान केंद्रित करना सुरू कर दे तो हम अपना ध्यान नकरात्मक से सकारात्मक के और अस्थनामतरित कर सकते हैं जिसका परिणाम ये निकलेगा कि हम अपने जीवन में अधिक से अधिक सकारात्मक अनुभाव को ही आकरसित करेंगे फिर बादविक्चु यहाँ पर कहानी समाप्त करते हैं और कहानी समाप्त करने के बाद अपने शिस्यों से कहते हैं कि ठीक इसी तरह आकरसन के नियम भी काम करता है आकरसन का नियम पूरी तरह से हमारे विचारों पर चलता है और हमारे जीवन में हर तरह की विचार चलते रहते हैं और उनी सब विचारों में से कुछ-कुछ विचार सकारातों की विचार होते हैं जो हमें छोटी-छोटी खुसी दे सकते हैं हमें सिर्फ उनी सकरात्म विचारों को पकड़ने की जरुरत है जिसका परिणाम ये निकलेगा कि हम आकर्सन के नियम को और अच्छे तरीके से अपने जीवन में उपयोग कर पाएंगे। दोस्तों बहुत भिक्चु की इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि आकर्सन का नियम चुनोती पूर्ण प्रस्तीतियों में भी सकरात्मक विचारों और भावनाओं पर दियान केंद्रित करके काम करता है। आते हैं और नकारात्मक विचार भी आते हैं और ये हमारे जीवन में लगातार चलता रहेगा। लेकिन जब भी हमारे जीवन में सकरात्मक विचार आए तो हमारा काम है कि हम उसे तुरंत पकड़े और उन विचारों पर कायरी करना शुरू कर दे क्योंकि अगर हम ऐसा नह बहुत को महसूस करे तभी आप आकर्सन के नियम का प्रभाव अपने जीवन में देख पाएंगे और बहुत ही जल्द एक सफल व्यक्ति बन पाएंगे आज के ग्यानी लोग भी यही कहते हैं कि अगर हमारे भीतर सकरात्यों विचार चलते हैं तो हमारे भीतर के वाइब्रेस को छोड़ रहे हैं और इसके विप्रित भी लगातार इस ब्रह्मान से हम उर्जा भी ले रहे हैं और लौफ एट्रक्शन के अनुसार समान उर्जा समान उर्जा को आकर्सित करता है अगर हम सकारात्मक उर्जा इस ब्रह्मान को छोड़ते हैं तो यह ब्रह्मान भी हमें सक आप उस तरह की लोग से मिलेंगी आपके जीवन में वैसी घटनाए होंगी जो आपके लिए सकरात्मक हो और इन सभी घटनाओं के पीछे कहीं न कहीं हमारे जीवन में इस पूरे ब्रह्मान का साथ होता है बस फर्क यह है कि बहुत से लोग इस नियम को समझ कर अपने जीवन करते हैं और बहुत से लोगों की जीवन में लौ अफ एट्रक्शन अंजाने में ही उप्योग होता है लेकिन जरह सोचो कि अगर आप भी जान जाएंगे कि आकर्सन के नियम आपके जीवन में कैसे काम करता है तो आप इसे अपने जीवन में प्रभावी ढंग से उप्योग करें तभी आप आकर्सन के नियम का प्रभाव अपने जीवन में देख पाएंगे तभी आप देखेंगी कि आपका जीवन आपके अनुसार बदलता चला जा रहा है आपकी जो भी चाहिए है वह आसानी से आपको मिलता जा रहा है आपके जीवन में सभी चीजों की एक दूलता को पाएंगे दोस्तो इस कहाने से आपने क्या सिखा एक कमन जरू कीजिएगा और इसी तरह के वीडियो उस पाने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरू दबाएगा ताकि आप मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स आसानी से पास सके ध आने वाद